आप देख रहे हैं JBL presents ESPNcricinfo time out Hindi. भाई जहां पे इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका का जो मुकाबला था, इस किस्म का मुकाबला था। एक कह रहा था नहीं पहले आप, नहीं वो कह रहा था ना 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 पहले आप, फिर वो कहता ना आप, फिर वो कहता आप, और इस आप आप में दक्षिण अफ्रीका ने सात रन से मात दे दी। किसी को नहीं लग रहा था बाय that eighteenth over, सात रन से मात दी है इंग्लैंड को, and now it is six and six. और उसके बारे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ as always in the studio AnilKumble. Anil भाई, thank you so much for watching us.
Thank you.
हम तो जी जब मैं शो के लिए तैयारी कर रहा था, मैं फर्रे तैयार कर रहा था कि बार्टमन का वो ओवर इक्कीस रन, उससे पहले सत्रह रन, अठारह रन, जीता हुआ मैच आप हार गए, लेकिन उसके बाद सात रन, आप ये देखिए चार रन, सात रन, छः रन, अठारह, उन्नीस और बीस ओवर में, क्या फॉर्मेट है सर ये?
बहुत बढ़िया है, क्योंकि अब लास्ट बॉल तक यही आप सोच को सोच के खेलना पड़ेगा कि लास्ट बॉल तक तो कुछ भी हो सकता है।
हम्म।
और इस श्रृंखला में साउथ अफ्रीका हर मैच में रोमांचक बनाया है लास्ट दो तीन ओवर में। तो जैसे आपने बताया वो तीन ओवर बावन रन मिल चुका था बीच में, तो हम हमको लगा कि ये तो आराम से, क्योंकि 25 रन 18 बॉल में आराम से जीतना चाहिए जो भी चेस कर रहा हो।
जी। जी जी।
और अभी भी सैम करन, लियम लिविंगस्टन और HarryBrook क्रीज पे थे, लेकिन तीन experience bowlers Rabada, Marco Jansen और एनरिक नॉकिया, तीनों ने साउथ अफ्रीका को जिताया, क्योंकि उसके पहले जो बॉलिंग डाल रहे थे पिच पे थोड़ा कटर्स डाल रहे थे और वो तीन ओवर के लिए वो यॉर्कर डालने गए सभी बॉलर, और इसलिए बावन रन आया था।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
They went back to their old ways of bowling and इसलिए जीते। और बढ़िया रहा कप्तानी भी मार्करम की, क्यों क्योंकि उस समय पे आसानी के साथ आप आपका थोड़ा संतुलन खो सकते हैं, लेकिन I think Markram led the team really really well.
बिल्कुल Sir उसी चीज़ पे मैं आ रहा था कि एक टॉप लेवल एथलीट की कहीं ना कहीं निशानी दिखी है कि इन गेम पिटाई हो रही है, पिटाई हो रही है, game could go completely away from you, लेकिन इन गेम आपने इन those three crucial overs आपने संतुलन दिखाया है and you put the ego aside और आपने कहा जी कंडीशन जो है लग जाओ उस पर वैसे।
हाँ, वही कम्युनिकेशन जो होता है, क्योंकि अगर आप इवेंट बताते हैं, हम जब भी कोचिंग करते हैं कोई भी टीम टी ट्वेंटी के फॉर्मेट में, आप बोलते हैं कि हर बॉल एक इवेंट होता है, तो जो भी हुआ है उसके बारे में अगर ज़्यादातर आप सोचते सोच के करेंगे तो फिर अगले जो बॉलिंग डालने वाले हैं उस पर भी असर हो सकता है। तो मैं यही मानता हूँ कि जो संतुलन वहाँ पे दिखाया है, जब सीनियर प्लेयर्स हो, क्विंटन डिकॉक हो विकेट कीपर, महाराज, फिर एडन मार्करम, ये तीनों ने, और डेविड मिलर, क्लासन, ये सब सभी खिलाड़ी बहुत सारी संतुलन दिखा के और फास्ट बॉलर्स जो जो तीन के नाम बताया मैंने एक्सपीरियंस बॉलर्स उन्होंने बहुत बढ़िया ओवर्स डाले उस पर और दोनों लियम लिविंगस्टन को रबाडा ने आउट किया और लास्ट ओवर में तो एनरिक नोकिया के बॉलिंग पे हैरी ब्रुक का कैच एडन मार्करम बहुत बहुत बढ़िया कैच था क्योंकि उस समय वो अगर कैच चला जाता दो रन या चार रन भी हो सकता था क्योंकि काफ़ी नज़दीक थे एडन मार्करम बाउंड्री के पास।
हम्म। जी। क्या कैच था अनिल भाई?
तो अगर वो चार रन जाता तो फिर इंग्लैंड आराम से जीत जाता क्योंकि पाँच बॉल में दस रन आराम से जीत सकते हैं क्योंकि सेट बैटर थे हैरी ब्रुक। बहुत बढ़िया कैच था वो उस समय पे and considering the pressure on South Africa and the captain.
Anil भाई क्योंकि आपने you know six and six हो गया है। आपने कैच के बारे में बोला इससे पहले ग्रुप स्टेज में बांग्लादेश के खिलाफ भी महमूदुल्लाह वही बाउंड्री पे फिर एडन मार्करम ही थे।
Catch
Point I am trying to make is कि वो हार रहे हैं हार रहे हैं हार रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं जीत रहे हैं।
हाँ।
लेकिन आप अगर आप रिकॉर्ड देखो six and six in a tournament की मतलब एक नजरिया ये कब फटेंगे एंड पूरा बिखर जाएगा उस नजरिए से।
Correct हाँ वो भी हो सकता है क्योंकि टी ट्वेंटी गेम है। आप लेकिन मैं <clears throat> जो चीज़ मानता हूँ कि सही निर्णय आप अगर लेते हुए और सेल्फलेस निर्णय लेते हैं कप्तान होके तो फिर आप ज़्यादातर जीत के आते हैं और क्लैरिटी ऑफ थॉट इंपॉर्टेंट है इस फॉर्मेट में।
हम्म। हम्म।
अगर आपका थोड़ा जम्बल्ड हो तो फिर वो तीन ओवर बावन रन जैसा हो जाता है।
जी।
उसके बाद क्लैरिटी आ गया कि नहीं भाई इस पिच पे तो बीच में डालो, थोड़ा कटर्स डालो, आसान नहीं होगा बैट्समैन के लिए। अगर आप बैटिंग की भी बात करें साउथ अफ्रीका की, पहले दस ओवर में अस्सी रन आ गया था, एक विकेट खो चुके थे।
बिल्कुल।
उसके बाद आराम से कप्तान आ सकते थे बैटिंग के लिए कि अरे यार मैं तो कप्तान हूँ, मैं जाके मैं इस प्लेटफॉर्म को ज़्यादा अभी कैपिटलाइज करूँगा, लेकिन वो ईगो हटा दिए और सही निर्णय लिए, हेनरिक क्लासन को भेजे।
हम्म। हम्म।
ज़रूर वो आज काम नहीं हुआ, लेकिन सही सही निर्णय था।
नहीं हुआ।
उसके बाद मिलर को भेजे क्योंकि राइट लेफ्ट कॉम्बिनेशन का ज़रूरत था। एक हवा भी आता है इस वेस्ट इंडीज़ में, छोटा बड़ा का नहीं है, लेकिन हवा against the breeze and with the breeze.
जी।
So he did all the right things today as a captain and that was very impressive.
क्या फॉर्मेट है ना यहाँ पे जो डिसीजन मेकिंग है उस पर इतना निर्भर करता है। It could go either this side it could go either this side आपको पता नहीं है फिफ्टी फिफ्टी चलता है जो भी आप डिसीजन लेते हैं।
Fifty fifty ये चलता है। और और आप लास्ट बॉल तक आपको रहना चाहिए गेम में और पॉजिटिव थॉट्स आना चाहिए, क्योंकि अगर आप उस समय सोचते कि यार ये क्या हो गया, बावन रन दे दिया है, अभी पच्चीस रन ही चाहिए, अठारह बॉल में तो ख़त्म है, दो सेट बैट्समैन है, ऐसे कभी नहीं हुआ, ऐसे बॉडी लैंग्वेज कभी नहीं दिखाए कि हार गए।
हम्म।
तो ये बहुत बड़ी चीज़ होती है इस format.
Quinton de Kock, vintage Quinton de Kock का देखें 22 गेंदों में अर्धशतक।
नहीं, वो वही है ना, उनका एक बार फॉर्म चल जाता है तो फिर लगातार वो रन करके आते हैं। पचास ओवर की वनडे वर्ल्ड कप में भी वैसे ही किया साउथ अफ्रीका के लिए, लगातार तीन शतक उनके बल्ले से आया। तो पिछले मैच में यूएसए के साथ फॉर्म में आए, सत्तर बनाए और आज भी बहुत बढ़िया खेले और he was the only left hander, only दो लेफ्ट हैंडर ने रन बनाए हैं, डेविड मिलर और क्विंटन डिकॉक।
जी।
इतनी बढ़िया वो शुरुआत की और स्ट्राइक रेट भी इस सरफेस में आसान नहीं है, लेकिन yes it's it's certainly augurs well for South Africa.
हम्म। फिर से दर्शाता है कि इस फॉर्मेट में स्टार्ट मिलना कितना ज़्यादा ज़रूरी है from that top three. You suppose अब बटलर साहब यही सोच रहे होंगे, um, हमने टॉस जीता और गेंदबाजी करने का फैसला क्यों लिया, क्योंकि पिच बदली थी और धीमी हो गई थी वहाँ पे बल्लेबाजी करने के लिए when they came in to that chase.
शायद उनकी बॉलिंग की वजह से उन्होंने पहले बॉलिंग करना सोचा होगा इंग्लैंड, क्योंकि अगर आप साउथ अफ्रीका की बैटिंग देखें तो फिर मुझे लगता है कि अगर आपको साउथ अफ्रीका के साथ दबाव डालना हो तो फिर चेस करना ज़रूरी होगा साउथ अफ्रीका के लिए, क्योंकि हम पहले मैच में भी अगर बांग्लादेश के साथ सत्तर पे श्री श्रीलंका था शायद, श्रीलंका सत्तर भी नहीं बनाया, फिर नेपाल के साथ काफ़ी सारे क्लोज मैचेस हुए हैं साउथ अफ्रीका की, चेज बढ़िया नहीं हुआ है, लेकिन शायद इंग्लैंड ने सोचा होगा कि हमारी स्ट्रेंथ बैटिंग है, बॉलिंग थोड़ा गड़बड़ है, बॉलिंग में सिर्फ जॉफ्रा आर्चर और आदिल रशीद बॉलिंग अच्छा कर रहे हैं, तो इसकी वजह से शायद उन्होंने चेस किया।
जी। श्रीलंका। या
और पिछले मैच अगर देखें वेस्ट इंडीज़ के साथ भी आसानी के साथ 180 चेस कर पाए वो लोग, तो शायद इसकी वजह से वो टॉस जीत के फील्डिंग किए।
अनिल भाई, thank you so much for your time. भाई आज ये लगा ये प्रॉपर वर्ल्ड कप का मुकाबला। अक्सर अगर आप देखते हैं इंग्लैंड और दक्षिण अफ्रीका के बीच में मुकाबले होते हैं आईसीसी इवेंट्स में, कुछ इस किस्म के ही मुकाबले होते हैं। आप देख रहे थे JBL presents ESPNcricinfo Time Out Hindi.